नमस्कार आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज का हमारा विशय है चंद्रमा का चिन आपके हाथ में यदि कहीं पर भी चंद्रमा का चिन दिखाई दे तो उसका प्रभाव कैसा होगा आप पर आये जराई से जान लेते हैं अब जहां हम चंद्रमा के प्रभाव की बात कर रहे हैं तो यहां चंद्रमा का चिन कुछ इस तरह का आपको हाथ में दिखाई देगा और चंद्राकार चिन आपको हाथ में दिखाई देगा यदि यह चिन इस तरह का दिखाई दे तो इसे आप चंद्रमा का चिन मान सकते हैं लेकिन ये स्वतन्तर चिन्ह हो यदि ये स्वतन्तर होगा तभी इसके वो प्रभाव दिखाई देंगे जिनकी मैं आज की वीडियो में चैचा करूँगा लेकिन यदि आपको स्वतंद्र चिन्ह दिखाई नहीं देता है तो हाँ फिर उतना शुब या विशेश प्रभाव आपको देखने में नहीं आएगा यदि आपको चंद्रमा का चिन्ह दिखाई दे किसी व्यक्ति के चंद्र परवत पर अब धान दीजेगा चंद्र चिन्ह को चंद्र परवत पर तो बहुत शुब माना जाता है लेकिन यहां स्थिती क्या है यहां स्थिती ये है कि आपको ये देखना है कि चंद्रमा पॉजिटिव है या चंद्रमा नेगिटिव स्थिती वाला है यदि चंद्रमा बहुत positive स्थिती वाला है तो ऐसी स्थिती में आप क्या देखेंगे कि चंद्रमा के चंद्रमा के चंद्रमा पर होने पर ऐसे व्यक्ति के चंद्रमा के गुणों में कई गुणा वर्जी हो जाती है ऐसा व्यक्ति बहुत soft natured होता है सौम्य होता है ऐसा व्यक्ति की लेखन शैली कावगे शैली बहुत कमाल की होती है कलपना शक्ति बहुत अच्छी होती है सामान्य लोगों से अधिक कलपना शक्ति होती है उसमें intuition power बहुत अच्छी होती है ऐसे व्यक्ति का सभाव बहुत इसके आसपास लोगों का समुई से पसंद बहुत करता है तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिती मानी जाती है जबकि चंद्रमा पर चंद्रमा का चिन हो यदि चंद्रपरवत पर चंद्रमा का चिन तो है लेकिन अशुब चंद्रमा है अब अगर चंद्रमा बहुत नेगिटिव स्थिती में है चंद्रस्त परवत और अब उस पर चंद्रमा का चिन आ जाए तो फिर बहुत शुबफल नहीं होगा फिर आपको कुछ समस्याइं देखने में आएंगी ये समस्याइं क्या रहेंगी कि ऐसे वक्ति की कल्पना शीलता बहुत अनसेसरी रूप से बढ़ जाएगी और उसे कुछ समस्याइं इसी कारण से आने लगेंगी कल्पनिक जादा होगा वेवारिक कम होगा थोड़ा आलसी हो जाएगा और चीजों में नेगिटिविटी जादा ढूंडेगा उदा सीन ताधिक रहेगी तो ये सब चीजें उसमें देखने में आम तोर पर आने लगती हैं यदि हम बात करते हैं कि चंद्रमा आपको किसी वेक्ति के केतू परवत पर दिखाई दे यदि किसी वेक्ति केतू परवत पर आपको चंद्रमा दिखाई दे रहा है तो केतू परवत का चंद्रमा निश्चित रूप से धन के मामले में बहुत अच्छा माला जाता है ऐसा वक्ति धनी रहता है और बच्पन में से ही यदि है जन्म से यदि यहाँ चंद्रमा है तो ऐसा वक्ति बच्पन से ही बहुत सुखी और आनंद वाला जीवन जीता है तो तरक्की बहुत अच्छी देखता है ऐसा वक्ति तो एक तो चीज यह हो गए कि यहाँ चंद्रमा क केतु पर चंद्रमा हो अशुब केतु पर चंद्रमा से क्या होगा अशुब केतु पर यदि आपके चंद्रमा है तो ऐसा व्यक्ति बहुत अधिक चिंतक बुद्धी का होगा यानि कि अधिक चिन्ताएं करने वाला अधिक negative aspect में सोचने वाला होगा तो ये एक समस्या यहां आ जाती है और साथ-साथ क्या होता है कि केतु के संबंधित रोगदोश अधिक देखने में आने लगते हैं मानस्तिक रोग यहां थोड़े बढ़ जाते हैं यदि किसी व्यक्ति के शुकर परवत पर आपको चंद्रमा दिखाई दे अब शुकर परवत पर चंद्रमा जो है यह शुब होता है क्योंकि शुकर चंद्रमा की प्रकृती है वो बिल्कुल मेल खाती है दोनों ही कलात्मक अभिरूची रखते हैं दोनों की एक तरह से केली सौंदर्य पर बहुत अच्छी पकड़ होती है, इस्त्रियों का कारग रहे हैं, तो ऐसे व्यक्ति का इस्त्रियों से संबंद बहुत अच्छी रहती है, आसपास इस्त्रियों की भीड बहुत रहती है, आकर्शन बहुत रहता है, पुर्शों के मामल कि समझ बहुत अच्छी होती है ऐसा वक्ति जिसके चंद्रमा या शुक्र पर दोनों पर जहां भी चंद्रचिन हो तो ऐसा वक्ति प्रकृती प्रेमी बहुत होता है और संद्र्रे प्रेमी बहुत होता है साथ ही साथ इसमें क्या खास बात देखते हैं जब यह शुक्र पर हो और आपने आपको बहुत महकदार और बहुत सुंदर दिखाना चाहता है। ये उसकी प्रकृति सुभावता होती है। कोई विशेश इंटेंशन से वह ऐसा नहीं करता है। या किसी के लिए ऐसा करता नहीं है। ऐसा व्यक्ति शुरू से अंध तक वह ऐसा ही रहता है कि वह पुरा बंठन के रहेगा, शुरूंगार अच्छा करेगा। और खुब सौंदरे पर बहुत ध्यान देगां। अपने शारीन सौंदरे पर भी और आसपास के लोगों के डेकॉरेशन पर भी, अपने घर की इंटिर डेकॉरेशन पर भी, घर को भी काफ़ी साफ सुत्रा और स्वच रखने का कोशिश आसा व्यक्ति करता है तो interior decoration के लिए अच्छा होता है हाँ जब को लोग कला से जुड़े हैं dance से जुड़े हैं, निर्टे से जुड़े हैं उनके लिए तो ये विशेश रूप से शूब है एक dancer के लिए आप व्यक्ति बढ़ जाती है ये उसके expression भी अच्छे होते हैं dance भी बहुत अच्छा होता है actor के लिए बहुत ही शुब चिन माना जाता है तो ये है तब जब शुक्रक्षेतर पर आपको चंद्रमा का चिन दिखाई दे यदि किसी के मंगल पर अंद्रूनी मंगल पर आपको यहां चंद्रमा का चिन दिखाई दे तो यहां चंद्रमा का चिन जो है वो कुछ मामलों में अलग चिन रहता है कि यहां चंद्रमा का चिन होना साहस पर नियंतरन लाता है ये positive है ऐसा व्यक्ति साहसी होता है लेकिन अक्रामक नहीं होता, ऐसा व्यप्ति का साहस बहुत स्योमित स्थितिका होता है, और उबिकुल कब क्या करना है, कैसे करना है, बहुत सोच विचार के साथ करता है, गुसे में भढ़क कर कुछ काम नहीं करता है, यदि आपको किसी ब्रिहस्पती पर किसी के चंदरमा का चिन दिखाई दे, तो ये बहुत ही विशेश रूप से सुबचिन है, यहां चंदरमा का चिन होना दो-तिन महमलों में विशेश है, एक तो क्या होता है, कि ऐसे व्यक्ति की आकर्षन शक्ति और नेत्रित्तु शैली, दोनों कमाल की है, ऐसे व्यक्ति की धार्मित्ता की बहुत ही अच्छा होता है, मिलनसार बहुत होता है, तो यहां ये कई मामलों में अच्छा हो जाता है, जहां ये राजनेतिक पकड़ को अच्छा करता है, धार्मिक योग्यता को अच्छा करता है, साथ-साथ ऐसे व्यक्ति के सुभाव को भी आदर्श वादी कर देता है, यहां व्यवाहिक जीवन की दुष्टी से भी यह काफी शुबचीन है, क्योंकि यह आदर्ष सुभाव का रखता है, तो ऐसा व्यवत्ति रिप्रेम करता है, तो बिल्कुल दिल से करता है, फॉर्मेलिटी नहीं करता है, तो बिल्कुल सही तोर पर सुभाव रखने वाला व् समस्या है कि यहां ऐसा व्यक्ति थोड़ा एहमी हो जाता है और थोड़ा जूड़ बोलने वाला और कलपना शीलता जो है उसकी वो नेगिटिव एसपेक्ट में चलियाती है अगर आपको शनी परवद पर यहां पर आपको दिखाई दे चंद्रमा का चिन अब शनी परवद पर चंद्रमा का चिन जो है ये भी काफी शूब माना जाता है किन्तो इससे जोड़ों के संबंदित कुछ समस्याएं पैदा होती है यानि कि ऐसे व्यक्ति को वात रोग ज़् होती है वायू के संबंदित जो रोग रहते हैं आई-उर्वेद में बताए गए हैं वो थोड़े बढ़ जाते हैं वात रोग बढ़ जाते हैं किन्तो साथे साथ क्या देखते हैं कि ऐसे व्यक्ति के धन और सुख में भी बढ़ोतरी होती है ऐसा व्यक्ति का सुभा बहुत अच्छा होता है ऐसा व्यक्ति ध्यान में योग में काफी उनुति करता है और यदि हम देखें कि ऐसा व्यक्ति यदि महंत है तो काफी प्रसिद्धी पाता है सन्यासी है तो काफी प्रसिद्धी पाता है लेकिन वो ठोशानसारिक व्यक्ति है तो धनकोश, इंचे में भी काफीर उच्छी लेता है लेकिन खर्च करने के बाद जुबबा जये के वही संच करता है लोगों के साथ इसका व्यभार बहुत अच्छा होता है व्यापार में बुद्धी बहुत अच्छी होती है तो यह सब मामलों में अच्छा रहता है यदि हम बात करते हैं कि सूर्य परवत पर आपको दिखाई दे सूर्य परवत परेदिया आपको किसी के चंद्रमा का चिन दिखाई दे तो यहां सूर्य और चंद्र जो है यह दोनों के बली हो जाने का संकेथ है ऐसे व्यक्ति की भाशन शक्ति और राजनेतिक शक्तियां बहुत अच्छी होती है ऐसे व्यक्ति में भीड को अपनी और खीच लेने का अधूत आकरशन होता है ऐसे व्यक्ति में लोग अपना राजा देखते हैं अपना नेता देखते हैं तो इसलिए नित्त्तु शैली की दृष्टी से यह जो चिन है यह विशेश रूप से अच्छा और बहुत उच्छ श्रिणी के नेता के रूप में देखा जाता है ऐसे व्यक्ति को लोग नेता नहीं बनाते यह सुम अपने पुरशार्थ के दम पर नेता बन जाता है तो यह विशेश रूप से शुब है लेकिन यदे ही दबा हुआ शनी सूर्य है और डबे हुए अशुब सूर्य पर यदि जो आशुब सूर्य पर चंद्रमा का चिन हो तो यह निशेश रूप से बहुत शुब फ़ल नहीं देता ऐसे लोगों को गर्म सर्द की बिमारी आधिक होती है ऐसे लोगों की उर्जा थोड़ी सी कमजोर पढ़ जाती है और कलपनाईं ज्यादा करती है तो ऐसा व्यक्ति कलपनाउं मही राज़ा बनता है वेवहार में उतनी लाव उसे नहीं मिल पाता है अब यदि हम किसी के बुद्ध परवत पर यहां चंद्रमा देखते हैं बुद्ध परवत पर चंद्रमा का चिंध एक तो ऐसे हातों में यह देखा गया है विद्वानों का मत है कि ऐसे लोगों में पिता पुत्र में कम बनती है एक तो समस्य यह रहती है कि यह चंद्रमा का यहां आशुब प्रभाव है लेकिन अगर व्यापारिक दिश्टी से देखा जाए तो यह बहुत इशुब होता है व्यापारिक दिश्टी से ऐसा व्यक्ति काफी धनारजन में करता है ऐसा व्यक्ति रतनों का व्यपार करता है अभुशनों का व्यपार कर यह अधातूं का व्यपार करता है तो काफी उनुती पाता है और अन्य प्रकार से भी यहीं ऐसा व्यक्ति वेग्यानिक है तो बहुत अच्छी खोज कर सकता है क्यों कि उसी कल्पना शक्ति अद्बूत बढ़ गई है और शोध में नई नई आविशकार में कल्पना शक्ति का आकाशिय जो साहस है उनमें सैयम लाता है ऐसा व्यक्ति खत्रा तो मोल लेता है लेकिन एक इस लेवल तक कि भई मृत्यू और खत्रे में अंतर को समझता है तो ऐसे व्यक्ति साहसिक कारों में काफी सफलता पाते हैं ऐसे व्यक्ति का भूमी से बहुत लाब होता है ऐसे व्यक व्यक्ति को दूसरों की जब बात करता है, ग्रेशन जब दिखाता है, तो उसमें बहुत साइयम बरता है, तो यह बहुत अच्छा चीन है, यहां पर भी यह दिया दबे हुए मंगल पर हो, तो यह कायर बनाता है, तो ऐसे व्यक्ति के साहस को दबा देता है, यह अशुब अंगल पर है, और साथ में चंदर चिन भी है, तो यह negativity ला देगा, क्योंकि यह जो साहस है, यह साहस को दब्बूपन में बदल देगा, ऐसा व्यक्ति काफी depressed महसूस करता है, और वो अच्छे से साहस प्रप्रदर्शन नहीं कर पाता, जहां उसके अभशकता रहती हैं, वह वह खड़ा नहीं होगा था, जिल्दि आपको राहूपर किसी के चंद्रमा दिखाई दे अब क्पैयोंक चंद्रमा का चिन यहां भी शुब है, चंद्रमा का चिन यहां धन की दिष्टि से शुब है, सफलता की दिष्टि से शुब है, लेकिन ऐसे व्यक्ति में बेचयनी थोड़ी से अधिक रहती हैं लेकिन हाँ ये जरूर कहूंगा कि यदि यहां चंद्रमा का चिन है तो व्यक्ति सफल रहता है धन कमाने के मामले में व्यवसाइक मामलों में खास तोर पर यूव आवस्था में काफी अच्छा प्रदशन करता है लेकिन यदि नेगिटिव राह और ऐसे अशुब राहू परवत पर चंद्रमा का चिन हो तो ऐसे व्यक्ति की मानसिक बेचैनी बहुत जादा होती है ऐसा व्यक्ति में धहर्य नहीं होता है ऐसा व्यक्ति जल्दी बिखरने लगता है और इसी कारण से कारों में अस्तफलता भी पाता है तो जहां ये परवत पर है शुब पर है या अशुब पर है सत्व गुण परधान पर है या तमगुण परधान पर है रजस गुण परधान होने पर फिर ये मध्यम फल देगा तो ऐसी स्तिती में ये आपको कभी शुब तो कभी अशुब फल दे सकता है ये हमने बात की चंद्रमा के बा बात करेंगे तब तक आपका दिन शुभू धन्यवाद